Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi 888। Guys कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please like this video. Guys एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी zodiac साइंस के लिए भी। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जी आपको लेकर क्या है। Let's see. Focus कीजिए गाइज अपने पार्टनर की एनर्जी पे, देखते हैं कि आज क्या हो सकता है, क्या उनकी एनर्जीज हैं। देखिए यहाँ पर न्यू मून पास आ रहा है, आपके पर्सन को आपसे काफ़ी ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट यहाँ पर नज़र आ रही है। आपसे पर्सन जो भी बात करेंगे वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट इस पर्सन से फील होने वाली है। एंड uh, आपको ऐसा भी फील होगा कि लाइक ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा uh, अच्छे से आपसे बात कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हैं आपको लेकर, बहुत ही ज़्यादा लविंग एनर्जीज़ हैं, केयरिंग एनर्जीज़ हैं। ठीक है, ये न्यू मून का असर यहाँ पर है। आपके पर्सन को आज के दिन में आपसे और आपको इस पर्सन से बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी फील हो सकती है, लाइक सिक्योर फील हो सकता है। आप दोनों इस तरीके से कॉन्वर्सेशन कर सकते हो कि लाइक आप लोगों को स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी फील हो सकती है इस कनेक्शन में, क्योंकि एनर्जी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है। तो यहाँ पर आप झगड़े भी भुला सकते हो इस पर्सन से एंड ये पर्सन आपसे। यहाँ पर कुछ लोगों की एनर्जी ऐसी है जो अपने पर्सन से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं। ठीक है, तो आपके पर्सन आपको मिरर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर सभी लोग हैं और बहुत सारे लोग हैं और सबकी एनर्जीज अलग अलग हैं। यहाँ उनके लिए भी मैसेज निकल कर आया जो अपने पर्सन से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं, उनकी तरफ देख नहीं रहे हैं। तो आपके जो पर्सन है वो सेम तरीके से आपको मिरर करेंगे, वो भी आपकी तरफ नहीं देखेंगे, वो भी आ, आपसे कोई बात करने में इंटरेस्ट मुझे इंटरेस्टेड नहीं नज़र आ रहे, या फिर उनके मन में होगा भी तो भी वो आपको ऐसा ही दिखाएंगे कि उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। क्योंकि यहाँ पर जिन लोगों के अंदर भी ईगो की एनर्जी, आपका पर्सन आपके ईगो को मिरर करेगा। ठीक है, और जो लोग भी अच्छी एनर्जी में हैं, ठीक है, उनके पर्सन सामने से आकर उनसे बात करेंगे। यहाँ पर एफ लेटर नज़र आ रहा है। यहाँ पर आप लोगों में से कुछ लोग डेट पे भी जा सकते हैं, या आपके पर्सन आपको डेट के लिए भी बोल सकते हैं आज के दिन में। ठीक है, और ये यहाँ पर निकल कर आ रहा है।
आपके जो पर्सन है वो आपकी तरफ जो अट्रैक्ट हो रहे हैं आपकी ऑथेंटिसिटी से हो रहे हैं, आपके, आपकी जो भी ऑथेंटिसिटी है, ठीक है, आपका जो सच बोलना है, सच्चाई बेसिकली, उससे आपके पर्सन यहाँ पर अट्रैक्ट होते हुए नज़र आए हैं। देखिए यहाँ पर जितने लोग भी ईगो में हैं या फिर जो बहुत ज़्यादा, अ, अपना दिमाग का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर जो पूरी तरीके से अपने प-, पार्टनर को चाहते ही नहीं लाइफ में, उनके पर्सन उन्हें पूरी तरीके से इग्न-, अ, मतलब, अ, मिरर करेंगे, ठीक है, वो भी उन्हें उसी लेवल से इग्नोर करेंगे और उनकी तरफ कोई जेस्चर भी नहीं देंगे और उन्हें कुछ समझेंगे भी नहीं, ठीक है। लेकिन जो लोग यहाँ पर, अ, इमोशनल एनर्जी में हैं, इमोशनल अटैचमेंट है उन्हें, ठीक है, अ, मतलब जिनके पर्सन कौन से इमोशनल अटैचमेंट है वो आपसे डेफिनेटली बात करेंगे। लेकिन जो हाई वाइब्रेशनल लोग हैं उनको ऑफर्स आएंगे सामने से, ठीक है, आप खुद नहीं जाओगे, आपके पर्सन आएंगे, ऐसा, ऐसा मैसेज है यहाँ पे। यहाँ पर ऐसा भी नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन को काफ़ी सारी बातें आपके बारे में बोली जा रही हैं, कोई है जो इन्हें कॉन्टिन्यूस आपके बारे में कुछ ना कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो आप, आपका जो भी बिहेवियर है उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए, because यहाँ पर आपके पर्सन को कुछ कोई समझाने की कोशिश कर रहा है या फिर, अ, ये अपनी बातें किसी के साथ तो शेयर कर रहे हैं। यहाँ पर मुझे फ्रेंड्स नज़र आए हैं, यहाँ पर जो भी है आपके फ्रेंड्स, आपके पर्सन के फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, जो भी हैं, इस पर्सन को जो भी सिखाएंगे वो समझाएंगे, वो दिमाग से समझाएंगे, लाइक प्रैक्टिकली समझाएंगे। कोई भी इनको, अ, इमोशनल होकर कुछ नहीं समझाएगा और ना ही कोई, अ, ढंग की बात समझाएगा। जो भी समझाएगा प्रैक्टिकली समझाएगा और फ़ायदे की बात समझाएगा, राइट।
यहाँ पर सिक्स नंबर है, छः छः छः। अगेन यहाँ बैलेंस की बात आ रही है। यहाँ पर जि, जिसका जो भी बैलेंस होगा उसके अकॉर्डिंग उनके न्यू मून पर चीज़ें होने वाली हैं। जो बहुत ही इम्बैलेंस लोग होंगे उनको ट्रिगर्स मिलेंगे, ठीक है, और उनको अपने पर्सन के बिहेवियर से हर्ट हो सकता है। और जो काफ़ी बैलेंस हैं उनको यहाँ पर उसी तरीके के रिजल्ट देखने को मिलेंगे। उनको अपने पर्सन से सामने से ऑफर्स मिल सकते हैं जो बहुत ज़्यादा बैलेंस हैं, ठीक है। उनकी टेस्टिंग इस तरीके से हो सकती है। और जो ईगो में है उनके ईगो को ट्रिगर मिलेगा, ठीक है। ओके, यहाँ पर कुछ लोग हैं जो अपने पर्सन की इस चीज़ से बहुत ज़्यादा हर्ट हैं कि वो <clears throat> आपको यूज़ करके आगे बढ़ जाते हैं और आप पीछे रह जाते हैं, ठीक है। और आप इस पर्सन से ये शिकायत करना चाहते हो कि वो आपको प्रायोरिटी क्यों नहीं बनाते, ठीक है, या फिर ऐसा क्यों करते हैं कि वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाते हैं, सब कुछ पा लेते हैं एंड आपको कुछ भी नहीं मिलता है। देखिए यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आया कि आप इस तरह की शिकायत कर रहे हो या इस तरीके की इस तरीके की बात से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो, तो आपके जो पर्सन है यहाँ पर, ठीक है, वो इस चीज़ को ना आ, मतलब इस चीज़ को वो समझते नहीं है, बिकॉज़ कहीं ना कहीं उन्हें प्रायोरिटी का मतलब ये इससे समझ में नहीं आता है कि वो आपके लिए कुछ करें। प्रायोरिटी का मतलब उन्हें इससे समझ में आता है कि उनकी लाइफ में सारी चीज़ें सेट होनी चाहिए, ठीक है। सो आप अगर ये क्वेश्चन करते भी हैं तो ये क्वेश्चन उनको आपके हिसाब से समझ में नहीं आने वाला है, बिकॉज़ इनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब तक मेरी लाइफ में मैं फुलफिल नहीं हूँ, मैं किसी को फुलफिल नहीं कर सकता हूँ या नहीं कर सकती हूँ। तो सबसे पहले मुझे मेरी खुशी देखनी है, मैं क्या क्या चाहता हूँ, मेरी ज़िंदगी में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। जब वो सारी चीज़ें हो जाएंगी देन कोई और आता है, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर है, मैं अपने से पहले किसी और को उठाने के बारे में, किसी और को बढ़ाने के बारे में नहीं सोचता या नहीं सोचती, जबकि आप अपने से पहले औरों को उठाने के और बढ़ाने के बारे में सोचते हो। तो यहाँ पर अगर आप प्रायोरिटी की मांग करते हैं तो आपको ट्रिगर मिल सकता है इस पर्सन से, ठीक है, क्योंकि या फिर वो इस तरीके की बात बोल सकते हैं जो आपको पसंद नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि इनकी इनकी डिक्शनरी में जो प्रायोरिटी का मतलब है वो ये है कि पहले खुद को अपने से फुलफ़िल कर लो, जितनी चीज़ें चाहिए पहले खुद से लेकर आ जाओ, जब खुद फुलफ़िल हो देन आप किसी और के बारे में सोचो, राइट। हम्म देखिए यहाँ पर ऐसा मैसेज है कि जब आप ये पर्सन इमोशनल बातें करते हैं तो आपको बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन जब ये पर्सन प्रैक्टिकल बातें करते हैं तो आप परेशान हो जाते हो। यहाँ पर कुछ लोगों के लिए एनर्जी है कि आपको अपने पर्सन की बातों पर डाउट होने लगता है। देखिए इस पर्सन के अंदर जो चीज़ें हैं वो कुछ इस तरीके की हैं कि इमोशनल हैं तब तो ठीक है, आपको बहुत ही ज़्यादा चीज़ें अच्छी लगती हैं इनके अंदर, लेकिन जब ये प्रैक्टिकल बात करते हैं तो आपको इनसिक्योरिटी फील होती है। और ये इस तरीके के इंसान हैं कि ये प्रैक्टिकल बात करेंगे because इनके लिए ये बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। तो इनके लिए सीधा है कि इसमें कोई लॉजिक नहीं है कि आ, मैं अपनी लाइफ में पहले मेरे को कुछ भी नहीं मिला हो और मैं सबके लिए करता घूमूँ, ठीक है, या करती घूमूँ। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि मेरी लाइफ में मुझे सब कुछ मिले, ठीक है, या मैं फुलफिल हूँ, मुझे सब कुछ मिल गया, then मैं किसी और के बारे में सोचूँ, ठीक है। ये यहाँ पर मैसेज है और ये चीज़ ये पर्सन आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल सकते हैं, जो आपको थोड़ा सा हिट कर सकती है, आपको ट्रिगर कर सकती है। यहाँ पर ऐसा भी है कि आपके पर्सन आपसे कोई हेल्प भी मांग सकते हैं, ठीक है। आपका हेल्प करना इस पर्सन के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। आ, मतलब आप जो उस तरीके से हेल्प करते हो कोई बड़ी बात नहीं है, तो आपसे किस तरीके की हेल्प ये पर्सन मांग सकते हैं, ठीक है। आप कुछ चाहिए होगा, financial help, mental help, emotional help, किसी भी तरीके की हेल्प आपसे मांग सकते हैं और बहुत ही ईजिली आप हेल्प करेंगे भी डेफिनेटली, ठीक है। ये न्यू मून पर, मैंने आपको बोला ना, न्यू मून पर आपको इस पर्सन के साथ बहुत कनेक्टिविटी फील हो सकती है, strong connection, strong bond, strong emotional bond. लेकिन जब भी ये बात करेंगे, ठीक है, मतलब इस कनेक्शन से हट के या कोई भी वैसी, तो आपको ट्रिगर भी मिल सकता है because वो इस पर्सन का नेचर है, या फिर बोलें कि वो इस पर्सन की एनर्जी ही है कि वो कभी भी इमोशनल होकर हमेशा हंड्रेड परसेंट नहीं रह सकते हैं।
मैस्कुलिन्स में एक क्वालिटी होती है कि हंड्रेड परसेंट इमोशनल नहीं हो सकते ट्वेंटी फोर आवर्स। ये इमोशनल होते हैं सिर्फ कुछ समय के लिए, एक घंटा दो घंटा। फेमिनिन आपको ट्वेंटी फोर आवर्स इमोशनल दिख सकती हैं, मिल सकती हैं, लेकिन ये एक आध दो घंटे के लिए इमोशनल होते हैं। उसके बाद वापस ये अपनी प्रैक्टिकल एनर्जी में आ जाते हैं, उसके बाद फिर से ये लॉजिकल हो जाते हैं, लॉजिक्स में बात करने लगते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें आपको ट्रिगर कर सकती हैं क्योंकि ट्वेंटी फोर सेवन इनका इमोशनल रहना इम्पॉसिबल है। ये एक दो घंटे के लिए जब ये आपसे टॉक कर रहे हैं, आपसे बात कर रहे हैं, देन उस समय पर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो सकते हैं। उसके अलावा आपको इस पर्सन में एक एक उसके बाद आपको इस पर्सन में एक लॉजिकल व्यक्ति दिखाई देगा जो जहाँ पर आपको लगेगा कि फिर से उम्मीद टूट गई या फिर आपको कुछ इस तरीके का ट्रिगर फील हो सकता है। ओके, देखते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं। देखिए यहाँ पर एनर्जी कुछ ऐसी ही कल मैंने रीडिंग डाली थी, जिन्होंने नहीं देखी है, बहुत ही शानदार रीडिंग आई थी। वहाँ पर आपकी जो पर्सन है उनमें से कुछ लोगों के जो भी कार्मिक मैरिजेस में थे या कार्मिक मैरिज करने गए थे, उनकी मैरिज पर बहुत स्ट्रॉन्ग टावर मूवमेंट आया है, लाइक टावर आया है, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो रखी है। कुछ लोगों की प्रॉब्लम इतनी भी बढ़ जाएगी कि आ, उनकी लाइफ में उनका जो रिश्ता है वो टूटने पर आ जाएगा। और जिन जो मैरिज करने जा रहे थे, ठीक है, जिनकी फिक्स हो गई थी, उनके लिए भी ये पॉसिबिलिटी थी। तो जिन्होंने भी कल की रीडिंग नहीं देखी आप देख सकते हैं, वो यहाँ पर कंटिन्यू हुआ है। ठीक है, आपके पर्सन आपकी तरफ न्यू मून पर ऐसे क्यों आने वाले हैं, क्योंकि आप काफ़ी इमोशनल हो और ये पर्सन आपके साथ इमोशनल बातें कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर इनको आपसे एक इमोशनल कनेक्टिविटी फील होती है। तो इमोशनल अटैचमेंट के लिए या फिर इमोशनल थोड़ा सा सपोर्ट के लिए पर्सन आपकी तरफ आ सकते हैं। यहाँ पर पेज ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी है। डेफिनेटली आपको सोशल मीडिया पर कोई जेस्चर कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा, आपको मैसेज वगैरह, ठीक है। और इमोशनल भी हैं आपको लेकर, काफ़ी पैशनेट भी नज़र आ रहे हैं। इन सब का जो हटकर जो रीज़न है ना, वो ये भी निकल कर आ रहा है कि हर्ट भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इतना ज़्यादा ये आपके लिए इमोशनल और, अ, पैशनेट फील कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर ये पर्सन हर्ट भी बहुत ज़्यादा है with ten of swords and three of swords. Because, uh, hurt क्यों है? क्योंकि कल इनकी लाइफ में कुछ ना कुछ बहुत ही घमासान युद्ध टाइप चीज़ हुई है, ठीक है, बहुत ज़्यादा परेशानी में है। आप देख सकते हैं टेन ऑफ शॉर्ट्स, ठीक है, अपनी लाइफ की सारी सिचुएशन से ये पर्सन मूव ऑन करना चाहते हैं, निकल जाना चाहते हैं, पर, अ, इनके पास वो ऑप्शन भी नहीं है जब तक ये पूरा पे बैक नहीं करते। तो यहाँ पर ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हर्ट होने की वजह से आपके पास डेफिनेटली ये एक, you know, एक सुकून के लिए बोल सकते हैं या फिर एक इमोशनल अटैचमेंट कह लो या जो भी है, ठीक है, आप इस पर्सन को बहुत ज़्यादा सिक्योर फील कराते हैं। यहाँ पर इस चीज़ की वजह से ये पर्सन आपकी तरफ आते हुए नज़र आ रहे हैं। न्यू मून, न्यू मून के पहले बाद में ये पर्सन आपसे हंड्रेड परसेंट बात करेंगे, ठीक है। और आपको बात करके मैंने बोला ना कि, अ, इस पर्सन की एनर्जी बहुत लव, बहुत केयर, मैंने आपको रीडिंग में स्टार्टिंग में बोला कि आपको इस पर्सन की एनर्जी बहुत ज़्यादा लव और केयर फील हो सकता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा ही पर्सन आपसे अच्छी बात कर सकते, इनफैक्ट आपको ये भी फील हो जाएगा एक टाइम पर कि आपके जो पर्सन है वो परमानेंट आ गए हैं, आपका परमानेंट रियूनियन हो गया है, हारमोनियस यूनियन हो गया है। लेकिन इसके बाद ये इमोशनल काफ़ी कम समय तक रहते हैं, ठीक है, घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, उसके बाद वापस ये पर्सन अपनी उसी लॉजिकल एनर्जी में चले जाएंगे, लॉजिक्स लगाने लगेंगे और वो चीज़ आपको ट्रिगर कर सकती है। यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है जस्ट because new moon है, ठीक है, तो कुछ ना कुछ सरफेस तो आना ही आना है, क्योंकि न्यू मून पर सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी सरफेस आती है। कोई ना कोई नेगेटिव, आपका कोई ना कोई नेगेटिव थॉट या फिर कुछ ना कुछ नेगेटिव जो आपके अंदर है जो अभी भी नहीं निकला है, नेगेटिव अटैचमेंट्स हैं जो, वो सब ऊपर की तरफ आती हैं। सो वो चीज़ यहाँ पर डेफिनेटली होगी और वो चीज़ ऊपर आकर यहाँ से रिलीज़ भी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोग जो हैं वो भ्रमित हो सकते हैं कि आपके जो पर्सन है वो परमानेंट आए हैं, ठीक है। परमानेंट नहीं होगा, उनकी आप उनको आपकी बातों में बहुत ज़्यादा, आपको उनकी बातों में बहुत ज़्यादा कनेक्टिविटी लगेगी, बहुत ज़्यादा केयरिंग और लविंग एनर्जीज फील होंगी, बट वो उतनी जेन्युइन एनर्जीज नहीं होने वाली हैं, ठीक है। मतलब जेन्युइन का मतलब है कि वो परमानेंट नहीं होने वाली हैं या फिर वो ऐसी नहीं होने वाली हैं कि आपको आपकी सारी प्लेसेस मिल गई हैं, आपको आपके सारे राइट्स मिल गए, ठीक है। वो कुछ ऐसा होने वाला है जो आ, मतलब कि कहीं और से हर्ट थे और आपके पास आ गए और आपको आपसे बहुत ज़्यादा अपनापन उन्होंने दिखाया एंड आपको लगा कि सब कुछ ठीक हो गया है, सब कुछ नॉर्मल हो गया, सब कुछ परमानेंट हो गया है, ठीक है। ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में रीडिंग में ही बोल दिया था। और जो लोग काफ़ी ज़्यादा ईगो में हैं, आपके पर्सन वापस आते हैं और आप ईगो शो करते हैं तो उस चीज़ को मिरर करेंगे डेफिनेटली, ठीक है। वो आपको कोई भी जेस्चर या कुछ भी वैसा नहीं दे, दे पाएंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एनर्जी बैलेंस सिक्स का नंबर सिक्स की एनर्जी आई थी जो ये दिखा रही थी कि जिस एनर्जी में आप होंगे उसी एनर्जी से आप अपने पर्सन को, उसी एनर्जी में आप अपने पर्सन को एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और जो बहुत ही ज़्यादा बैलेंस है, जिनको आने जाने से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है और जो अपने पर्सन की किसी भी बात से बहुत ज़्यादा इमोशनल नहीं होते, ठीक है, उनको वो बैलेंस रहकर आराम से डील कर सकते हैं एक फ्रेंड की तरह, ठीक है। तो वो फ्रेंड की तरह डील करके जाएंगे, ऐसा यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है। Because ये पर्सन आपको स्टॉक करें लगातार, ठीक है। सो आपको ये अनब्लॉक ब्लॉक लोग पूछते हैं कि अनब्लॉक या ब्लॉक कर रखा है, यहाँ पर ये पर्सन आपको टू थ्री फोर, ठीक है, आपको टू थ्री फोर फाइव में ये डेफिनेटली अनब्लॉक करेंगे, ठीक है, हंड्रेड परसेंट अनब्लॉक करेंगे, आपके पास आने की भी कोशिश करेंगे, आपसे बात करने की भी कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पर कुछ भी बैलेंस नहीं होगा। लाइक यहाँ पर कोई भी वैसी एनर्जी नहीं होगी जो, जो परमानेंट हो। आप परमानेंट अगर आपने लगाया मन से ये वर्ड तो हो सकता है कि ट्रिगर मिल जाए, ठीक है। कुछ लोग होंगे जो लगा सकते हैं और फिर उनको वो ट्रिगर भी फील हो सकता है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है, स्ट्रांगली ये चीज़ नज़र आ रही है। यस, आपको जो है वो ऐसा फील होगा कि आपकी मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हो गई, आप यही तो चाह रहे थे और यही हो गया, ठीक है। आप में से काफ़ी सारे लोग खुश भी हो सकते हैं, ठीक है। लवर्स की एनर्जी आपको बहुत ही ज़्यादा लविंग फील होगा, बहुत ज़्यादा आप बहुत लंबे टाइम के बाद खुश महसूस करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है परमानेंट, ठीक है, वो यहाँ पर आपको भी फील नहीं होगा, ठीक है। आप बात करेंगे, आप सब कुछ, आपको एक कनेक्टिविटी भी फील होगी, लेकिन जैसे ही आप वो चीज़ परमानेंट करने के बारे में सोचेंगे या फिर इनसे कह देंगे कि ठीक है तो आप सब कुछ परमानेंट सही कर लेते हैं ऐसा वैसा, बस वहीं से ये पर्सन आपको थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करने लगेंगे या वहीं से ये पर्सन थोड़ा सा पीछे को हटने लगेंगे, ठीक है। क्योंकि लाइफ में अभी इनके थर्ड पार्टी के साथ बहुत सारे इश्यूज चल रहे हैं, बहुत सारे झगड़े चल रहे हैं, ठीक है, फैमिली में या फिर जहाँ पर भी। सो ये वहाँ से तो अभी बहुत ही ज़्यादा परेशान है और परेशानी में आपके साथ परमानेंट कमिटमेंट में आना थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा इम्पॉसिबल है। ओके, लेटर है J N U Z W I G X, letter number number है सिक्स, ओके नंबर है सिक्स, ठीक है। ओके, मैसेज ले लेते हैं आपके।
I love the way you love me. You are able to find beauty in small things and show me how to appreciate it. आप छोटी छोटी चीज़ों में खूबसूरती देखते हैं और अपने पर्सन को भी बताते हैं कि उनको कैसे अप्रिशिएट किया जाता है। You have passion in all that you do. आप जो कुछ भी करते हैं उसमें आप काफ़ी ज़्यादा पैशनेट हैं, ठीक है। You always give me cute names. आप इस पर्सन को हमेशा क्यूट नेम्स देते हैं। ये चीज़ आप लोगों के लिए, ये आपके मैसेजेस हैं डियर। आपको कैसी लगी रीडिंग मुझे comment section में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.